श्रीकृष्ण के घर में महाभारत चन रही है श्रीकृष्ण मतलब महाभारत में श्रीकृष्ण का अभिने करने वाले नितीज भारत वाज नितीज ने अपनी पत्ने स्मिता पर गंभीर आरोप लगाए हैं इसकी शिकायत भुपाल कमिशनर से भी की गई है क्या है शिकायत पुरा मामलास रिपोर्ट पर देखिए जिनके घर इन दिनों माहा भारत चल रही है अन बन की ये कहानी पुरानी है लेकिन अब ये मामला पुलिस तक पहुच चुका है नितीश भारतवाज ने बोपाल पुलिस कमिशनर से अपनी I.S. पतनी की शिकायत की है शिकायत में कहा गया कि पतनी बेटियों से मिलने नहीं द अनस्टेबल हो जाता है वो कहीं पर भी स्टेबल नहीं रह सकती बेटियां आपने जिस तरह से उनका मानसिक संतुलन बिगाड़ा है जूट जूट बोलके ये जो किया है उसका साइकलोजिकल इंपक्ट उनके उपर हो रहा है और ये आपको नहीं करने के लिए मैं 500 बार ल जांच जारी है इस सम्मध में का सिकाय्ट पराक्त हुए और पूरे मामलों के ट्रत्यों की जांच कर रही है इसमें प्रतार लगाएं चलिए आपको निटीश और समिता की शादी के बारे में बता देते हैं दोस्त के जरिये दोनों की मुलाकात भी, दो-चार मुलाकात में शादी का फैसला हो गया साल 2009 में दोनों की शादी हुई थी, शादी के बाद जुड़वा बेटियों का जन्म हुआ आईएस अधिकारी हैं पत्नी स्मिता गाटे, पत्नी वर्तमान में भोपाल में हैं कारियरत, अपर मुख्य सचिव के पद पर हैं स्मिता एक्टर नितीश भारदवाज ने पत्नी पर गंभीर आरोप लगाएं, फिलहाल दोनों के बीच चल रहा विवाद फिर से सुर्खियों में आ गया है और पुलिस पूरे मामले की जांच की बात कह रही है, ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज एटी तो एक्टर नितीश भारदवाज ने अपनी पत्नी पर लगाए हैं गंभीर आरोप, आईएस पत्नी पर बेटों के केवर नापिंग का भी आरोप लगाया है और कहा है कि मैं नहीं जानता कि अभी मेरी दोनों बेटिया कहा है नितीश भारदवाज सितंबर 2021 से अपने दोनों बेटों से संपर्क नहीं है जैसा कि उनका दावा है और नितीश भारदवाज ने सीम से समावले में शिकायद भी की है बोपाल पुलिस कमिशनर को भी पत्र लिखा है बोपाल पुलिस कमिशनर से हमको ये भी नहीं पता कि आज मेरी बेटियां है कहां क्योंकि बोपाल से निकालके ओटी में डाल दिया था अब ओटी से निकालके उनको कहां डाल दिया है वो किस थिती में है उनको जितने जूट जूट बोले गए हैं उनकी मानसिक्ता पर विपरीद परिणाम हो रहा है तो ये सारी चीजों को देखते हुए हमने कम्प्लेंड किया है भोपाल पुलिस कमिशनर मिश्रा जी से कि एक तरह से ये मेरी बच्चीयों का अपहरन है और साथ में उनका मानसिक और जिसको हम मुई राज्यसभा चुनाओं के लिए आज मध्यप्रदेश में उमीदबारों ने नॉमिनेशन फाइल किया बीजेपी के चारों प्रत्याष्टियों ने विधान सभा में नामंकन किया सीएम डॉक्टर मोहन यादव भी जवरान मौजूद रहे पूर्व सीएम शिवरा सिंग चोहान और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष्वीडी शर्मा समेत कई दिगज इस मौके पर मौजूद रहे बीजेपी ने केंद्रे सूचना एवं प्रसारन राज्यमंत्री डॉक्टर एल मुरुगन उमेश नात महराज माया नारोलिया और बंसिलाल गुर्जर को अपना उमीदवार बनाया है तो वहीं कॉंग्रिस ने अशोक सिंग को अपना उमीदवार बनाया है प्रदेश में आद्यसवा की कुल पांस सीटे हैं जिन पर एलेक्शन होना है इन में से चार बीजेपी को और एक कॉंग्रस को मिलनी लगभकते हैं मतदान 27 फरवरी को होगा परिवार में हम सदस के रूप में काम करते हैं जिस प्रकार की परिवार का मुखिया सब सदस्यों की चिंता करते हैं ऐसे हमारे पार्टी के जो मुखिया है वो हम सब की चिंता करते हैं और उसी का परणाम है कि पार्टी के बूतिस्तर तक के कारेकरता जो पंच से लेकर आज ये दायत मिला है ये हमारे भारती जनता पार्टी में ही संबाव है और भारती जनता पार्टी जो कहती है वो करती है भारती जनता पार्टी के नेताओं की नीती बहुत अच्छी है और उनकी नियत बहुत इसलिए जादा से जादा लोग भारती जनता पार्टी में जोड़ रहा है। आप देख रहा होंगे कांग्रेस पूरी तरह तूट चुकी है। कांग्रेस के लोग प्रती दिन भारती जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं। मैं सिलन्सिंग मन्보 सिलनसिंगूँ एंपटो Tevye लोग जे वह साथ मैं पालिट के शीर्ष नेतरतों को धनिवाद दता होूं। लिए जो मानने प्रधानमंद्री जी काम कर रहे हैं उस काम में सयोगी बन करके हम काम करेगे राजसभा के लिए अशोक सिंग ने नामंकन फाइल किया है कॉंग्रस ने अशोक सिंग को प्रत्याशी बनाया है प्रदेश के सभी बरिश नेतब आदरनी सोनिय गांदी जी, आदरनी राहूल गांदी जी, आदरनी प्रियंका जी, आदरनी खरके जी, इन्हारे भवड जी जी जीन जीन प्रदेश के सभी वरिस नेताओ, PCJT, CLP लीडर सभी वरष नेताओं का अवार व्यक्ति जाता उन्हों ने विश्वास व्यक्ति गया, कि इस पदी के यह उपर लेकिन तरीके से तमाम जो नेता है उन्होंने कहा कि चंबल को एक सेड़ दिया जो सिंधिया के खिलाब खड़ा होगा क्या लगता है कि व्यक्ति अरूप प्रत्यारोप की राजनीती में मेरा विश्वास नकभी रहा न रहेगा हम कांगरेस की नीतिय पर काम करते आएं और करते रहें करते रहें करते रहें वह नर्मदापुरम जिला पंचायत अध्यक्ष राधा सुधीर पटेल समेत कॉँग्रस के कई नेताओं ने बीजे पी जॉइन कर ली भोपाल में बीजेपी दफ्तर में प्रदेश अध्यक्ष विश्णूदत शर्म की मौजूद्गी में राधा सुधीर पटेल ने कई कारेकरताओं के साथ बीजेपी की सदे सदाली। इस दोरान कॉंग्रिस के पार्षदों ने हंगामा कर दिया। यह हंगामा सर्फ और सर्फ सियासी था, इसकी वज़ा भी अजीब थी। हंगामे को देख आखिर क्यूं सुमित्रा महाजन को कहना पड़ा कि मैं जिन्दा हूँ, इस रिपोर्ट पर देखिए। सुमित्रा महाजन के नाम पर कॉंग्रिस राजनी तिकर रही है और बीजेपी पर महिलाओं के अपमान का आरोप लगा रही है। सुमित्रा महाजन को कहना पड़ा कि मैं अभी जिन्दा हूँ, दरसल इन दौर में नगर निगम परिशत सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व लोक सभा स्पीकर सुमित्रा महाजन शामिल हुई, इस दौरान में पक्ष ने जोरदार हंगामा किया, बजह थी पर इसने हंगामा किया और इसको महिलाओं का अपमान बताया, सब लोगों ने सर्वनमती से सरु सम्मती से उनके नाम पे ये सबाग रहे हो, इसको नाम को लेकर सब लोगों ने सहमती जयता ही थी, परिशत में पारित हुआ था और उसी दिन उसकी पुष्टी भी हो गई थी, हंगामे पर सुमित्रा महाजन ने कहा कि मैं अभी जिन्दा हूँ, मेरे नाम पर हॉल का नाम रखनी की क्या जरूरत है, किसी में हिम्मत नहीं जो मेरे सम्मान को ठेज पहुँचा सके जैसी ही ये सदन बन के तैयार हो गया, इसका अब धातन था, तो मान ये महाजन पोर्जी ने, मुझे पोन पे उसके पहले बात चरी, और उन्होंने कहता ही, ऐसा ऐसा बन के आते हैं, और ये आपके नाम था पुरस्ता हुए, मैं तुरन ठोड़ी कभी-कभी बिच्सा बती जब प्रस्ता हुआ था, तब भी आपको बताती हूँ, जो उस समय के पहलुशत मुझे बताने के लिए आये थे, उन्हों पर ही मैं गुस्सा मिटती, अरे मुझे पूछते तो चाहिए, मैं अधेजी हिंदा हूँ इस हंगामे के पीछे कई सियासी माइने हैं, पिछले कई दिनों से इसे ओफर पॉलिटिक से जोड़ कर देखा जा रहा है, जहां सुमित्रा महाजन को कॉंग्रस में शामिल होने का नियोता दिया गया था, साथ ही इन दौर से लोकसभा प्रत्याशी बनाए जाने की भी बा निवाडी पुलिस को मिली बड़ी काम्याबी, सराफा व्यापारी लूट का दत्या की नरेटा गाउं में मिडल स्कूल और हाइ स्कूल नहीं है, स्कूल के बच्चे पढ़ाई के लिए दूसरे गाउं जाते हैं, बच्चों को दूसरे गाउं जाने के लिए अंगूरी नदी को पार करना पड़ता है, बच्चे जान जोखिम में डाल कर नदी पार करन लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही कि और वाते हैं नदी न कभी दित हुआती है पिछले बश एक लड़की बेह गई ति और हम अग कोई पंचिया तो पंच नहीं पाते समय से वह बंगो जाती है वह अगिया और बच्चे स्कूल कभी जाते हैं कभी नहीं जाते हरदा में पटाका फैक्टरी हादसे में बृत हुए लोगों को शुद्धान जी दी गई साथी आत्मा की शांती के लिए पूजा भी की गई पटाका फैक्टरी में विस्वोट के बाद तेरा लोगों की जान चली गई जबकि कई लोग घायल हुए थे देवास